अगर इस तरह से पनीर दो प्याजा आप घर पे बनाएंगे बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा, तो आपके घर वाले और आपके रिलेटिव्स आपके फ़ैन हो जाएंगे आपके कुकिंग के। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो आज आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ पनीर दो प्याज़ा की रेसिपी। ये रेसिपी इतनी ज़्यादा मज़ेदार है कि जब आप इसे घर पे ट्राई करेंगे तो आपकी फैमिली और रिलेटिव्स मेंबर आपसे इसकी रेसिपी पूछने पे मजबूर हो जाएंगे। तो चलिए इस मज़ेदार से रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। पनीर दो प्याजा बनाने के लिए सबसे पहले हम ग्रिल पैन पे दो से तीन खाने का चम्मच रिफाइंड का ऑयल डालेंगे और इस तरह से ट्रायंगल शेप में मैंने पनीर को कट कर लिए हैं। ये 250 ग्राम पनीर है, इसे हम डालेंगे। और साथ ही साथ मैंने यहाँ पे प्याज के पल्प्स को निकाल लिए हैं जो कि डेढ़ कप है। पहले हम पनीर को डालकर इसे हाई फ्लेम पे हल्का सा सौटे कर लेंगे, यानी कि हल्का सा हमें इसे ब्राउन करना है, लाइट ब्राउन। अब ग्रिल पैन यहाँ पे इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इससे रिज़ल्ट जो है वो बहुत ही बेस्ट आता है। लेकिन अगर आपके पास ग्रिल पैन नहीं है तो आप इसे नॉर्मल फ्राई पैन पे भी या फिर कढ़ाई में भी इसे हल्का सा तल सकते हैं। जब इस तरह से एक साइड आपकी हल्की लाइट ब्राउन हो जाए तो इस टाइम पे हम प्याज को डाल देंगे। माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे हमारी जो कैमरे है उसे सूट नहीं कर पाए, लेकिन बस लाइट ब्राउन हो तो आपको प्याज डाल देने हैं। अब इसे भी डाल के हम कम से कम दो से तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम पे हल्का सा सौटे कर लेंगे ताकि पनीर भी थोड़ी ब्राउन हो जाए और प्याज भी इसमें हल्का सा ट्रांसलूसेंट हो जाए। तीन मिनट के बाद ये देखिए हमारे पनीर और प्याज दोनों बिल्कुल रेडी हैं। अब इसे हम एक साइड में करेंगे। नेक्स्ट हमें एक पैन में डालने हैं रफली कट किए हुए मोटे मोटे साइज़ में प्याज को और उसमें एक कप पानी डाल देने हैं। मीडियम टू हाई फ्लेम पे ढक के इसे हमें पाँच मिनट के लिए कुक करने हैं। चार से पाँच मिनट के बाद ये देखिए, अब इसे हमें करने हैं कि मिक्सी जार में डाल के इसे हमें एक अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लेना है, बिल्कुल इस तरह से। पानी भी मैंने डाल दिया था और प्याज को भी। अब हमें इसी तरह का एक और पेस्ट रेडी कर लेना है जिसमें शामिल है धनिया की पत्तियाँ, दही कुटी हुई अदरक और लहसुन, हरी मिर्च, हरी इलायची, काजू और केचप। सबसे पहले हम धनिया की पत्तियाँ डालेंगे जो कि एक मुट्ठी है। कुटी हुई अदरक और लहसुन डालेंगे और इसी के साथ एक कप दही डालेंगे। दही को काफ़ी अच्छे से आप फेंट लें ताकि ये पिसने के बाद काफ़ी क्रीमी सा हो जाए। और यहाँ पे मैंने चार कटी हुई हरी मिर्चें डाले हैं, पाँच से छः हरी इलायची है और यहाँ पंद्रह से बीस काजू हैं और ये वन फोर्थ कप है, यानी कि दो से तीन खाने का चम्मच टमाटो केचप। अब इन्हें हम पीस कर एक अच्छा सा पेस्ट रेडी कर लेंगे।
तो ये देखिए हमने इसका अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लिया है। अब हमारी सारी इंग्रेडिएंट्स बिल्कुल रेडी है। अब आ जाते हैं हम कुकिंग की तरफ। तो कुकिंग के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है एक कढ़ाई और इसमें डालेंगे दो से तीन खाने का चम्मच रिफाइंड का ऑयल और इसी के साथ दो बड़े खाने का चम्मच घी के डालेंगे। घी डालने से हमारे पनीर दो प्याजा का फ्लेवर और भी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा, तो ये आप ज़रूर से डालें। तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो उसमें हम शामिल करेंगे वन हाफ टी स्पून कसूरी मेथी। फ्लेम को यहाँ मीडियम टू लो रखें। अब इसे हल्का सा हिला लें और एक कप बारीक चॉप्ड की हुई अनियंस डालें, यानी कि प्याज, जिसे मैंने ऑमलेट कट कट किया है। हल्का सा इसे हम ट्रांसलूसेंट होने तक पकाएंगे, यानी कि दो से तीन मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे। तीन मिनट के बाद हम कुटी हुई अदरक और लहसुन डालेंगे। यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आप अदरक और लहसुन को कुटी हुई ही फ्रेश डालें, क्योंकि पेस्ट से उतना अच्छा फ्लेवर नहीं आ पाता है। इसी के साथ वन फोर्थ टी स्पून मैंने फ्रेश अभी अभी काली मिर्च को बिल्कुल कूटा है और इसे भी डाल देंगे। हल्का सा सौटे करेंगे और इसी के साथ हाफ कप हम चॉप्ड की हुई टमाटर डालेंगे और इसे भी मिक्स कर लेंगे। और अब नेक्स्ट हम स्पाइसेस शामिल करेंगे। वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर, दो बड़े खाने का चम्मच हम कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। इससे हमारी सब्ज़ी का कलर जो है वो बहुत ही अच्छा हो जाएगा। वन फोर्थ टी स्पून ज़ीरा पाउडर डालेंगे, वन फोर्थ टी स्पून धनिया पाउडर डालेंगे और वन फोर्थ टी स्पून गरम मसाला पाउडर। इन सबको डालकर हम मीडियम टू हाई फ्लेम पे अच्छा सा मिक्स कर लेंगे और इसमें हम दो बड़े खाने का चम्मच पानी डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम अपने पेस्ट शामिल करेंगे जो हमने स्टार्टिंग में रेडी किया था। ये प्याज का पेस्ट है, हल्का सा चला लेंगे और नेक्स्ट हम जो हमने काजू, धनिया की पत्तियाँ, इन सारी चीज़ों का पेस्ट बनाया था उसे डाल देंगे। इन सबको डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब नेक्स्ट हम इसमें डालेंगे सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारी रेसिपी का इंग्रेडिएंट्स मैगी मसाला। जी हाँ, मैगी मसाला डालना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ये इजीली कहीं भी बहुत ही आसानी से मिल जाता है। अगर मैं आपको कोई और मसाला इसकी जगह बताती तो आप उसे ढूंढते ढूंढते थक जाते और वो आपको मिलती भी नहीं। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी के साथ हम एक बड़े खाने का चम्मच नमक डालेंगे या फिर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली, और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ढक के इतना कुक करेंगे कि इसमें से जो ऑयल है और घी ऊपर आ जाए। तो बेसिकली यहाँ पे मैंने 12 से 15 मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम करके मसाला को कुक किया है और ये देखिए इसका रिज़ल्ट कितने अच्छे से घी और इसके ऊपर ऑयल आ चुकी है, यानी कि हमारा मसाला बिल्कुल रेडी है अब। तो अब इस टाइम पे जो हमने स्टार्टिंग में पनीर और प्याज को तले थे उसे डाल देंगे।
अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और थोड़े बड़े साइज़ में एक मैंने टमाटर को बिल्कुल आठ पीसेस किए हैं और उसे मैंने यहाँ पे डाल दिए। इसी के साथ ये जो दूध के ऊपर की बलाई होती है वो है, क्योंकि मैंने इसके पहले रेसिपी में जब मलाई डाले थे तो लोगों को बहुत सारे क्वेश्चन हुए थे कि वो मलाई आपने कहाँ से लिया। तो सिंपली आप दूध के ऊपर की मलाई भी डाल सकते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे दिखा दिया। और यहाँ पे मैंने वन फोर टी स्पून डाले हैं चाट मसाला पाउडर और दो से तीन खाने का चम्मच मैंने यहाँ पे लेमन का जूस डाल दिया। और इसी के साथ एक बड़े खाने का चम्मच मैंने यहाँ पे बटर डाल दिए हैं। और इन सारी चीज़ों को हम मिक्स करके चार से पाँच मिनट लो फ्लेम पे और कुक कर लेंगे ताकि हमारे पनीर दो प्याज़ा का कलर और इन्हेंस हो जाए। तो ये देखिए, लो फ्लेम पे पूरे छः मिनट कुक करने के बाद पनीर दो प्याज़ा का कलर कितना ज़्यादा अच्छा हो चुका है। तो यहाँ पे हमारे पनीर दो प्याज़ा है वो बिल्कुल रेडी हैं। अब आखिर में मैंने यहाँ पे दो इंच के पनीर को साइड में रख लिया था, तो उसे मैं स्ट्रेडर की मदद से पहले मैंने उसमें ऑयल ग्रीस कर लिया, रिफाइंड का ऑयल, और उसे स्ट्रेड करके पनीर को इस तरह से मैं कर दे रही हूँ ताकि जो हमारा ग्रेवी है उसमें भी पनीर का बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आए। तो यहाँ पे मैंने अपने गैस को जो है वो बिल्कुल बंद कर दिया है और बस मैंने यहाँ पे दो कटी हुई हरी मिर्चें डालें और धनिया की पत्तियाँ डाल दी हैं। तो रेडी है हमारा बहुत ही मज़ेदार सा, बहुत यमी सा पनीर दो प्याजा। इसे आप सर्व करें तंदूरी नान के साथ और जो भी आपको पसंद है, चाहे तो राइस के साथ, और इसे अपने फैमिली के साथ इंजॉय करें। इसे भी हम कुछ इसी तरह से सर्व करेंगे जैसे रेस्टोरेंट वगैरह में आती हैं, क्योंकि जब हमने इतने सारे मेहनत किए हैं तो थोड़ा सा मेहनत और कर ही सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने हरी मिर्च को थोड़ा ऊपर डाला, धनिया की पत्तियाँ और क्रीम डालकर मैंने इसे सर्व किया। तो इसे मैंने सर्व करा तंदूरी रोटी के साथ, जिसकी वीडियो मेरे चैनल पे ऑलरेडी मौजूद है। तो आप चाहें तो इसे वॉच कर सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं तंदूरी नान विथ पनीर दो प्याज़ा। तो अगर से आपको आज की ये पनीर दो प्याज़ा की रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। आपका सब्सक्रिप्शन हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिया करें। तब तक के लिए मिलती हूँ ऐसे ही किसी मज़ेदार रेसिपी के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।